हेलो, जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। और आज हम चर्चा करने वाले हैं जो CRPF में नई वैकेंसी आई है उसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। यानी उसमें क्या एज लिमिट रखी गई है, उसमें कितनी क्या पोस्ट हैं, किसमें किस किसमें पोस्ट हैं, क्या है, ठीक है। यानी संपूर्ण जानकारी जो है आपको एक ही वीडियो मिलने वाली है CRPF के बारे में जो नई वैकेंसी आई हुई है, कितने पद है, किसमें है, जो 2023 में कब से इसके फॉर्म स्टार्ट होंगे, सब कुछ। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी नए हो तो आप सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर हर एक भर्ती राजस्थान की हो चाहे इंडिया की हो, हर एक भर्ती के बारे में यहाँ पर आपको बताया जाता है। और आपको यहाँ पर जो पिछले जो पेपर है वो भी सॉल्व करे हुए अलग प्ले लिस्ट में डाले हुए हैं, आप वो भी आप देख सकते हो। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो देखिए सबसे पहले CRPF रिक्वायरमेंट 2023 यानी CRPF ने हेड कांस्टेबल एएसआई स्टेनो के चौदह सौ अट्ठावन पदों पर भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। उसके बाद देखो आगे क्या लिखा गया है इसमें कि CRPF कि CRPF इसमें क्या लिखा रिक्वायरमेंट CRPF रिक्वायरमेंट 2023 CRPF ने हेड कांस्टेबल एएसआई दो स्टेनो के चौदह सौ अट्ठावन पदों पर भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया है। CRPF भर्ती 2023 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। Central reserve police force CRPF के द्वारा अलग अलग प्रकार के पदों के लिए भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। उसके बाद में इसमें जो नेक्स्ट जो इन्फॉर्मेशन है, इसके जो आवेदन है वो कब से शुरू हो रहे हैं, तो इसके आवेदन है यानी फॉर्म कब से शुरू हो रहे हैं, चार जनवरी 2023 से, और लास्ट डेट रखी गई है 25 जनवरी 2023 तक भर जाएंगे। कब से कब तक, चार जनवरी 2023 से 25 जनवरी 2023 तक इसके फॉर्म भर जाएंगे। कितने पोस्ट है, चौदह सौ अट्ठावन पोस्ट पर। उसके बाद इसमें कहा गया है इसके तहत हेड कांस्टेबल तीन सौ पंद्रह पदों पर, एएसआई स्टेनो के एक सौ तैंतालीस पदों पर भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। उसके बाद में इसमें जो शैक्षणिक योग्यता यानी जो आपकी योग्यता वो क्या रखी गई है, बारहवीं पास रखी गई है। उसके बाद में CRPF भर्ती 2023 के लिए योग्यता, आयु सीमा, एप्लीकेशन फीस और अन्य संपूर्ण जानकारी जो है नीचे दी गई है, ठीक है। अब देखिए रिक्वायरमेंट ऑर्गेनाइजेशन कौन है, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स यानी कौन, CRPF. पोस्ट का नाम क्या, पोस्ट का नाम है हेड कांस्टेबल और एएसआई स्टेनो। उसके बाद में वैकेंसी कितनी है, चौदह सौ अट्ठावन है, और सैलरी कितनी है, एएसआई स्टेनो की उनतीस हज़ार दो सौ से लास्ट में अंतिम तक तो कितनी हो जाए, बानवे हज़ार तीन सौ। उसके बाद हेड कांस्टेबल की पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इसकी स्टार्ट है, ठीक है। उसके बाद में जॉब लोकेशन क्या रहने वाली है, ऑल इंडिया रहने वाली है। लास्ट डेट अप्लाई की पच्चीस जनवरी बता दी मैंने। और जो आवेदन है वो कैसे होंगे, वो ऑनलाइन होंगे। कैसे, ऑनलाइन, ठीक है। Category CRPF ASI steno and head constable ministerial 2022 में ये जारी किया गया, लेकिन फॉर्म कब से भरे जाएंगे, चार जनवरी 2023 में ये फॉर्म भरे जाएंगे। अब देखिए एएसआई की जो पोस्ट है एक सौ तैंतालीस, उसमें भी विभाजन किया गया है, कितनी किसमें पोस्ट है।
इसमें यूआर की पोस्ट अट्ठावन, ईडब्ल्यूएस की चौदह है, ओबीसी की उनचालीस है, एससी की इक्कीस है, एसटी की कितनी ग्यारह। उसके बाद में हेड कांस्टेबल की हम बात करें तेरह सौ पंद्रह पोस्ट है, यूआर की यानी अदर की है पाँच सौ बत्तीस, ईडब्ल्यूएस के एक सौ बत्तीस और ओबीसी के तीन सौ पचपन और एससी के एक सौ सत्तानवे और एसटी की कितनी है निन्यानवे। अब देखो फीस की हम बात करें जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए सौ रुपये रखी गई है, एससी, एसटी और ईएसएम फीमेल के लिए कितनी कोई इसमें फीस नहीं ली जाएगी। उसके बाद जो पेमेंट आपका कटेगा वो ई मित्र से ऑनलाइन कटेगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है इसमें आपकी जो एज लिमिट कितनी रखी गई है, एज लिमिट देखिए इसमें बताया गया है कि सीआरपीएफ भर्ती 2023 के लिए आयु सीमा कम से कम 18 वर्ष और अधिकतम 25 वर्ष तक रखी गई, यानी आप 18 और 25 के बीच में अगर हो तो आप इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। आज की घटना यानी 25 जनवरी 2023 के अनुसार की जाए, यानी 25 आपकी जो एज की जो गणना की जाएगी वो 25 जनवरी 2023 के अनुसार अभ्यर्थी का जन्म 26 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर 25 जनवरी 2005 के बीच होना चाहिए, यानी 26 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर 25 जनवरी 2005 के बीच आपका जन्म होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में एजुकेशन क्वालिफिकेशन मैंने बता दी इसमें क्या रखी गई है कि कक्षा बारहवीं कक्षा बारहवीं में उत्तीर्ण होना चाहिए और इसके अलावा एएसआई स्टेनो के लिए बारहवीं कक्षा प्लस स्टेनो का डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए, ठीक है। इसमें देखिए बता दिया गया है कि एएसआई स्टेनो के लिए बारहवीं पास प्लस स्टेनो और हेड कांस्टेबल के लिए बारहवीं पास सिर्फ। उसके बाद में इसकी सिलेक्शन प्रोसेस क्या रखी गई है, ठीक है। पहले सबसे पहले पीईटी एंड पीएमटी होगा यार, ठीक है। उसके बाद रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद स्किल टेस्ट होगा जो सिर्फ स्टेनो के लिए, और उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और उसके बाद मेडिकल एग्जामिनेशन। उसके बाद में सीआरपीएफ रिक्वायरमेंट ऑनलाइन बता दिया चार जनवरी 2023 से इसके फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं और सीआरपीएफ रिक्वायरमेंट 2023 इसके जो फॉर्म एंड है वो 25 जनवरी 2023 को होंगे और फॉर्म आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना है, ठीक है। और यदि आपको और कोई जानकारी चाहिए तो आप नीचे कमेंट करके बता दें, कोई भी आपको जानकारी चाहिए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और उसके बाद में शेयर भी करें इस वीडियो को ताकि सबके लिए जानकारी पहुंच जाए। और आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर हर एक भर्ती के बारे में आपको जानकारी दी जाती है। और आप जो पिछले जो पेपर है वो भी आप देख सकते हैं और उसके बाद में स्टैटिक जीके वो भी डाला हुआ है और करंट अफेयर भी डालते हैं डेली। तो ओके, धन्यवाद।